तो चलिए खबरों में आगे बढ़ते हैं और जनता टीवी का सबसे पहले आप जनता टीवी परिवार की तरफ से आप तमाम लोगों को महिला दिवस की अनंत शुभेच्छा है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मिशन शक्ति अभियान के दूसरे चरण का शुभारंभ किया। लखनऊ स्थित इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में आयोजित कार्यक्रम में CM योगी ने दीप प्रज्वलन करते हुए कार्यक्रम का श्री गणेश किया। इस दौरान CM योगी ने उत्कृष्ट महिलाओं को सम्मानित किया, तो वहीं उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए महिला दिवस की बधाई दी और लोगों को महिला शक्ति के बारे में लोगों से वो बातचीत करते नजर आए। इस दौरान जिलों में महिलाओं की समस्याओं के निराकरण के लिए रिपोर्टिंग चौकी और साइबर क्राइम थाने में महिला साइबर क्राइम सेल की शुरुआत भी की गई है। तो ये चार तस्वीर आपको दिखा रहे हैं कार्यक्रम में किस तरीके से CM योगी आदित्यनाथ पहुंचे। कार्यक्रम का शुभारंभ उन्होंने दीप प्रज्वलन के साथ किया, महिलाओं को सम्मानित करते नजर आए और सीएम का अभिभाषण भी देखने को मिला।
अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर मैं इस सभागार में उपस्थित और पूरे प्रदेश के भी सभी मातृशक्ति को और प्रदेशवासियों को हृदय से बधाई देता हूं। जिस समाज ने मातृशक्ति को इतना सम्मान दिया हो, उस समाज में आधी आबादी के साथ भेदभाव और बर्बरता क्यों, यह प्रश्न हम सबके सामने हमेशा मुंह बाए खड़ा रहता है। और इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की जब बात आती है तो हम जैसे भारतीयों के बारे में तो ये प्रश्न स्वतः ही खड़ा होता है। याद करिए, हम लोगों ने जब मिशन शक्ति का कार्यक्रम प्रारंभ किया था प्रदेश में, तो शारदीय नवरात्रि थी।
तो वहीं दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जा रहा है। महिला दिवस के मौके पर भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने महिलाओं को शानदार तोहफा देते हुए उनके लिए स्मारकों की फ्री एंट्री अनाउंस करी है। आपको बता दें कि महिलाओं को जब ताजमहल समेत कई स्मारकों पर प्रवेश शुल्क लागू न होने की जानकारी मिली तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। ताजमहल के अलावा कई और स्मारक हैं जहां पर सोमवार को महिला पर्यटकों की भीड़ भी देखने को मिली। तो प्रदीप हमारे साथ में लाइव जुड़ चुके हैं। प्रदीप, क्या कुछ अपडेट है आपके पास?
आप पूजा जी बता दें कि दो दिन पहले एएसआई द्वारा महिला दिवस पर महिलाओं के लिए निःशुल्क प्रवेश की व्यवस्था की गई थी और जो स्वर्णकार है, यहाँ पे एएसआई अधीक्षक उन्होंने पहले ही बता दिया था कि पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष भी महिलाओं के लिए प्रवेश निःशुल्क रहेगा।
हम्म।
ताजमहल के साथ साथ आगरा में एक दर्जन से अधिक स्मारकें हैं, वहाँ सभी जगह महिलाओं के लिए प्रवेश निःशुल्क रहा।
हम्म। हम्म।
मैं अगर पुरातत्व के अलावा बात करूं तो आगरा रेल परिचालन में भी बहुत अच्छा कार्यक्रम किया गया। पूरा का पूरा रेल मंडल आगरा की महिलाओं द्वारा, उनके अधिकारियों कर्मचारियों द्वारा संचालित किया गया।
हम्म।
और आगरा पुलिस ने भी तीन महिला पुलिस रिपोर्टिंग चौकियां स्थापित की हैं, जिसका उद्घाटन पद्मश्री या श्रीमती यादव ने किया है। और एसपी सिटी ने बताया कि जो भी महिला, पीड़ित महिला यहाँ पर आएंगी उनका हर तरीके से सहयोग किया जाएगा।
ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया प्रदीप हमारे साथ जुड़ने के लिए, अहम जानकारी ग्राउंड जीरो से साझा करने के लिए। तो जहां एक तरफ कोरोना काल में लॉकडाउन के दौरान लोग अपने घरों से निकलने को डरते थे, तो वहीं उनमें से एक कई ऐसे भी लोग हैं जिसकी सेवा के लिए न केवल अपने घरों से बाहर निकले बल्कि ऐसे काम भी किए जिनकी जमकर सराहना हुई। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर हम बात कर रहे हैं कानपुर के किदवई नगर की रहने वाली सुचेता की। हमारे संवाददाता ने सुचेता से खास बातचीत करी है, देखिए कैसे आज ये मिसाल बन गई हैं।
के बाद देश और आम जनता अब धीरे धीरे पटरी पर लौट रही हैं। गतिविधियां जो हैं वो फिर से सुचारू रूप से चल रही हैं। लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब देश में संपूर्ण लॉकडाउन था और लोग अपने घरों से बाहर निकलने से भी डर रहे थे। इसी बीच कुछ ऐसे लोग थे जिन्हें आम जनता ने कोरोना फाइटर्स की संज्ञा दी, जिन्होंने न केवल घर से बाहर निकलकर देश की सेवा करी बल्कि आम जनता के लिए आर्थिक और शारीरिक रूप से भी अपना योगदान दिया। तो इनमें से ही एक ऐसी शख्सियत हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जिन्होंने लॉकडाउन के दौरान कई महिलाओं को रोजगार भी उपलब्ध कराए और देश की सेवा के लिए मुफ्त में मास्क भी वितरित किए। तो हम बात कर रहे हैं सुचेता वही जी की। तो सुचेता वही जी से ही जानते हैं कि उन्होंने किस तरह से लॉकडाउन के दौरान देश की सेवा करी है। मैम, देश में लॉकडाउन था, कोरोना महामारी का पीरियड था, तो ऐसे में आपने मुफ्त में मास्क वितरित किया और अपने घर पे ही महिलाओं को रोजगार दिया, तो ये सोच कहाँ से आई थी?
जी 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 जी। ये सोच कहाँ से आई थी? मैं काम करने वाली हूँ और काम करती रहती हूँ, तो उसी से खाली नहीं बैठ पाई मैं। और मेरे पास जब महिलाएं आई तो मैंने कहा कि चलो कुछ करते हैं, और हमने मास्क बनाए।
मैम, लगभग कितनी ऐसी महिलाएं थीं जिनको आपने लॉकडाउन के दौरान रोजगार उपलब्ध कराया?
लॉकडाउन के दौरान मैंने कम से कम दस पंद्रह महिलाएं थीं जिनको मैंने रोज़गार उपलब्ध कराया।
अच्छा, आपने मास्क बनाए, मास्क वितरित किए, तो लॉकडाउन के दौरान जब सब कुछ बंद था तो ऐसे में एक समय ऐसा आया होगा कि आपके पास जो मास्क बनाने पड़े वो भी ख़त्म हो रहे होंगे, तो उस वक्त क्या सोचा ही, कैसे किया, कैसे मैनेज किया सब कुछ?
जी। जो घर में कपड़े थे, जो हमारे पास जो घर में नए कपड़े पड़े थे, हमने उसी से मास्क बनाए।
मास्क बनाने के लिए कौन से कपड़े यूज़ किए गए आपके द्वारा?
हमने खादी, खादी, सूती और कुछ प्रिंटेड कपड़ा लेके मास्क बनाए।
अच्छा, अब लॉकडाउन ख़त्म हो चुका है, तो वो महिलाएं जो लॉकडाउन के दौरान आपके पास आई थी, आपके संपर्क में आई थी, जिनको आपने उस समय रोजगार उपलब्ध करवाया था, तो अब उन महिलाओं के लिए कुछ सोच रही हैं, क्या कर रही हैं?
वो महिलाएं मेरे पास अभी भी हैं। वो दादा नगर में मेरी जो फैक्ट्री है उसमें काम कर रही हैं और सेफ्टी शूज़ बना रही हैं।
मैम, सेफ्टी शूज़ बना रही हैं तो आपकी फैक्ट्री में कितनी महिलाएं काम करती हैं?
मेरी फैक्ट्री में कम से कम 40 महिलाएं हैं जो इस समय कार्यरत हैं।
आपको नेशनल अवार्ड भी मिले हैं, तो किस लिए नेशनल अवार्ड मिले थे, कि, किस फील्ड में मिले थे?
ये जो नेशनल अवार्ड मुझे मिले ये प्रोडक्शन के लिए मिले और जो मेरी गुणवत्ता है, जिस प्रोडक्ट को मैं प्रोड्यूस कर रही हूँ उसकी गुणवत्ता के लिए मुझे ये मिले।
मैम, लॉकडाउन के दौरान लोगों के अंदर डर था, वो घर से बाहर नहीं निकल रहे थे और कुछ लोग ये भी सोचते थे कि उनके घर में कोई भी बाहरी व्यक्ति ना आए, ऐसा एक मैसेज था, एक लोग की सोच ये हो गई थी, माइंड सेटअप हो गया था। तो आपके अंदर ऐसा क्या हुआ कि आपने अपने घर में ही लोगों को रोज़गार दिया, बुलाया, लोगों की सेवा करी इस तरह से?
जी, उनके लिए एक मैंने अलग कमरा कर दिया, उसको प्रॉपरली सैनिटाइज कर दिया और पूरी सैनिटाइजेशन की पूरी व्यवस्था कर दी गई उनके लिए। वो लोग जब आती थी उनको पूरा सैनिटाइज किया जाता था और फिर हम लोग काम किया करते थे।
मैम, आप एक महिला हैं और आमतौर पर देखा जाता है कि महिलाएं जो होती हैं वो हर फील्ड में अब आगे आ रही हैं, तो आप समाज सेवा भी कर रही हैं। कल अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है, तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर जनता टीवी के माध्यम से आप क्या मैसेज देना चाहती हैं?
मैं यही कहना चाहूँगी कि महिलाओं को हर क्षेत्र में आगे आना चाहिए। उनके पास सूझबूझ पुरुषों से ज़्यादा अच्छी है, उनके पास सिंसेरिटी ज़्यादा है, वो किसी भी काम को बहुत धैर्यपूर्वक कर सकती हैं, सिर्फ उनको हौसले और हिम्मत की ज़रूरत है।
तो ये थी हमारे साथ सुचेता वही जी, जिन्होंने लॉकडाउन के दौरान ना सिर्फ लोगों, महिलाओं को रोज़गार उपलब्ध कराए, बल्कि लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद भी अब भी ये महिलाओं के लिए सोच रही हैं और इनकी फैक्ट्री में ही वो महिलाएं अभी भी कार्य कर रही हैं। अभिनव श्रीवास्तव, जनता टीवी, कानपुर।
तो आज सृजन का उत्सव है। जी हाँ, सृष्टि के सम्मान का दिन है। जनता टीवी परिवार भी प्रतिस्पर्धी से पूरक होने की आधी आबादी की इस गौरवमयी यात्रा को शत शत नमन करता है। है नारी नीर सी निर्मल, सहज स्वीकार ही नहीं है, अगर वो वेग बन जाए धरा पर धारा जनती है। नारी तुम सृष्टि का आधार हो, जीवन के अनंत तक विस्तार हो। गर्व है इस धरा को तुम्हारी क्षमता पर, झुकता है नभ भी तुम्हारे सम्मान को। हाँ, तुम आधार हो। गर्व है समाज को कि तुमने माथे के आंचल को देश के गौरव में चार चांद लगाने वाला परचम बना दिया। गर्व है समाज को कि तुमने कुरीतियों की आंखों में आंखें डाल जीवन को चलना सिखा दिया।
गर्व है। हाँ, हमें गर्व है तुम्हारे बदलते स्वरूप पर कि तुमने सरलता से संवेदनाओं को सहेजते हुए समाज को बताया बताया कि नारी का बदला स्वरूप शक्ति की सशक्त परिभाषा है, समाज की, देश की नई आशा है।
तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की बात हो रही है और ऐसे में कोई सशक्त महिला व्यक्तित्व से हम आपको रूबरू ना कराएं, ऐसा हो ही नहीं सकता। कुसुम राय जी हमारे साथ में हैं, राजधानी लखनऊ से कुसुम जी जुड़ी हुई हैं। कुसुम जी, सबसे पहले आपका स्वागत है और आपको अनंत शुभेच्छा है जनता टीवी परिवार की तरफ से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, कुसुम जी, आप आ, आपके व्यक्तित्व की जब हम बात करते हैं, कल्याण सिंह के समय पर आप कैबिनेट मंत्री रहीं, वरिष्ठ नेताओं में से एक हैं आप भारतीय जनता पार्टी की।
आपको भी महिला दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
जो लोग आपको आ, जानते हैं वो आपके आपकी काबिलियत को पर, जो है परखते भी हैं और साथ में सीखते भी हैं कि कुसुम राय से सीखा जा सकता है। सबसे पहले बीइंग अ नारी मैं आपसे बात करूंगी कि कितनी बड़ी चुनौती है।
देखिए, महिला के लिए समाज में काम करना बहुत बड़ी चुनौती तो है ही है, लेकिन मुझे लगता है कि अगर हम चैलेंज स्वीकार कर लें और लगन स्वीकार कर लें तो कोई मुश्किल नहीं है।
हम्म। हम्म।
और कोई भी काम करने के लिए जब हम बाहर निकलते हैं तो हमें चुनौतियां स्वीकार करनी पड़ती है।
हम्म।
और जब हम लोग राजनीति में आए थे, जब मेरा राजनीति में आना हुआ था तो, तो बहुत बड़ी चुनौती थी, तब महिलाएं बहुत कम निकला करती थी।
हम्म।
लेकिन इसके बाद भी उस चुनौती को स्वीकार करके राजनीति में जितना कुछ कर पाई हूँ सब आपके सामने है।
हम्म। कुसुम जी, आ, कहते हैं कि आज़ादी से जीना जो है वो माँ बाप के साथ बेहतर हो पाता है और जब आपके साथ परिवार आ जाए, जिम्मेदारियां आ जाए, थोड़ी सी मुश्किल आती है। आपका भी विवाह हुआ, लेकिन जब हम आपके प्रगति पथ को देखते हैं तो समझ में आता है कि विवाह विवाह के बाद आपने और प्रगति करी। तो क्या परिवार का, परिवार की तरफ से जो संबल मिलता है वो कितनी बड़ी भूमिका निभाता है एक महिला के लिए? ये जो तमाम महिलाएं आपको सुन रही हैं उनके साथ आप साझा करें।
देखिए, देखिए, एक महिला के लिए समाज में काम करने का मतलब अगर परिवार साथ न दे तो बहुत बड़ा मुश्किल हो जाता है।
हम्म। हम्म।
और शादी के पहले पिताजी का सानिध्य मुझे था, तब भी मैं सोशल काम करती थी, और शादी के बाद मेरे पति का पूरा साथ रहा।
हम्म।
शादी के बाद फिर बच्चे बड़े हुए तो बच्चों का भी बड़ा साथ रहा। आज भी मेरी बड़ी बेटी ने लिख के भेजा है कि मम्मी महिला दिवस है, इस चुनौती को स्वीकार करके आगे बढ़ो, हम लोग तुम्हारे साथ हैं। तो ये जो परिवार का संबल मिलता है अपने पति, और सबसे बड़ा अगर देखिए समाज में पति का, और मैं राजनीति में जो सफलता पाई हूँ वो सिर्फ अपने पति के सहयोग से और अपने परिवार के सहयोग से, अपने इष्ट मित्रों के सहयोग से राजनीति में आ, काम किया है मैंने। और मुझे लगता है कि आगे भी जो अगर काम करने का अवसर मिलेगा तो मैं बखूबी कर सकती हूँ, क्योंकि परिवार, पति और मेरे साथी सब लोग मेरे साथ हैं।
ठीक है कुसुम जी, एक और समस्या होती है जब हम जब महिलाएं घर से बाहर कदम रखती हैं तो बहुत जल्दी महिलाओं का नेतृत्व स्वीकार नहीं होता, बहुत सारी चुनौतियों का सामना उनको करना पड़ता है, कभी सामाजिक कुरीतियों का सामना, कभी पुरुषत्व का सामना करना पड़ता है, बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जिनसे भिड़ना पड़ता है, सीधे लोहा लेना पड़ता है।
जी ये तो बहुत जी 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 ये तो मुझे स्वीकार करती हूँ और मेरे जीवन में सब घटनाएं घटी हैं और मैंने उसे स्वीकार किया है।
हम्म।
मुझे लगता है कि जो सत्य प्रताड़ित हो सकता है मगर पराजित नहीं हो सकता है।
हम्म।
अगर सत्य की राह लेकर के हम चलें और सत्य की भावनाओं को लेकर हम चलें और समाज में हम काम करने के लिए निकलें और उसमें अपने परिवार का सहयोग मिले तो कोई मुश्किल काम नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन परिवार का सहयोग बहुत बड़ा सहयोग होता है, मेंटल सहयोग होता है, जिससे कि हम मानसिक रूप से तैयार हो जाते हैं कि समाज की चुनौतियों को स्वीकार करने के लिए।
हम्म। हम्म। कुसुम जी, आप एक माँ की भूमिका में भी हैं और जब हम एक महिला की बात कर रहे हैं तो वो कहीं बेटी होती है, कहीं माँ होती है, कहीं पत्नी होती है, ये तमाम तरह की जिम्मेदारियां भी उनके साथ में होती हैं। तो बैलेंस कैसे क्रिएट हो, कुसुम जी ने बैलेंस कैसे क्रिएट किया जो तमाम महिलाओं के लिए एक मिसाल बन सके?
देखिए, जब मैं राजनीति में आई तो मेरी उम्र 28 साल की थी, मेरी बच्ची छोटी वाली ढाई साल की थी और मुझे कारपोरेटर का चुनाव लड़ने का मौका मिला था।
हम्म। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी ने मुझे मौका दिया था चुनाव लड़ने का। तो एक बच्ची पाँच साल की थी, एक ढाई साल की थी, तो चुनौती तो बहुत बड़ी सामने थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन मैंने आपसे कहा कि परिवार का सहयोग सबसे बड़ा सहयोग होता है।
हम्म। हम्म।
उस समय मेरे परिवार का सहयोग हुआ और मैं उस बच्ची के दायित्व को निभाते हुए भी पब्लिक में गई, मैदान में, और जितनी भी मेरी साथी सहेलियां थी, महिला थी या संघ परिवार के लोग थे, जो एक परिवार जैसा माहौल था, राजनीतिक परिवार की महिलाएं थी, सब लोगों ने मुझे आ, साथ दिया और उस चुनौती को स्वीकार करते मैंने माँ का भी दायित्व पूरा किया और समाज का भी दायित्व पूरा किया।
हम्म।
और राजनीति में एज ए सभासद के रूप में मेरा जन्म हुआ था और मैंने बखूबी अपने वार्ड में काम कराया और काम करके अपने परिवार को भी अच्छी तरीके से, से रखा और समाज में जितना योगदान मैं दे सकती थी मैंने दिया है।
हम्म। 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 कुसुम जी, अभी हम वर्तमान की बात कर लें, क्योंकि जिस परिदृश्य में आपने शुरुआत करी थी और आज का परिदृश्य है, चुनौतियों में कितना अंतर पाती हैं आज की महिलाओं के लिए और उस समय की महिलाओं के लिए कितना अंतर है और सामंजस्य कैसे बिठाया जा सकता है?
देखिए, जब हम लोग का था तो महिलाएं बहुत कम निकलती थी, राजनीति को बहुत हे दृष्टि से देखती थी कि राजनीति बहुत ख़राब चीज़ है, राजनीति बहुत गंदी चीज़ है, ये सब चीज़ें बहुत सामने मेरे आती थी कि आप कैसे करती हैं और लोग ऐसे बोलते हैं वैसे बोलते हैं।
हम्म।
मैंने कहा भाई अगर हम राजनीति को एक जैसे और महिलाएं समाज में काम करती हैं, चाहे उद्योग का काम करती हैं, चाहे एनजीओ के द्वारा काम करती हैं, उसी तरह का ये राजनीति भी है। राजनीति में भी आकर के हम समाज सेवा ही करते हैं।
हम्म।
लेकिन थोड़ा सा जरूर अंतर आया है कि पहले सब चीज़ें सहज हो जाया करती थी, अब थोड़ी सी कमर्शियल लेवल पे आ गई हैं।
हम्म। इसको इलेबोरेट कीजिए, कमर्शियल मतलब किस तरीके से आप मतलब कहाँ कहाँ अंतर देखते जी।
तो मैं, मैं अगर मेरे जीवन में मतलब जैसे कि मेरे जीवन जैसे मेरे जीवन से जोड़ती हैं अगर आप इस चीज़ को, तो जो चीज़ें पहले बहुत सहज हुआ करती थी कि सब काम कर लेना, सबसे मिलना, सबसे जुलना और सब साधारण सा लगता था, अब थोड़ा सा कठिन हो गया है।
हम्म। थोड़ा सा कठिन हो गया है, थोड़ा सा या बहुत ज्यादा कठिन हो गया।
हम्म।
आ, कुसुम जी, एक सवाल मेरा और भी रहेगा।
बाकी भारतीय जनता पार्टी
जी। हम्म।
बाकी भारतीय जनता पार्टी में महिलाओं को बहुत आगे बढ़ाया गया है और बढ़ा रहे हैं, मोदी जी भी, योगी जी भी और संगठन में भी हमारे बंसल जी भी, सब लोग महिलाओं को बहुत आगे बढ़ा रहे हैं और महिलाएं आगे बढ़ चढ़ के काम भी ले रही हैं।
हम्म। इसी पे इसी पे मैं आ रही थी कुसुम जी। हम्म।
जी
ठीक है। आ, कुसुम जी, इसी पर मैं आ रही थी। वर्तमान में अगर हम सामाजिक परिदृश्य को देखते हैं तो माँ बाप बच्चियों के लिए थोड़ा डरते भी हैं, भयभीत होते हैं, क्योंकि माहौल वैसा नहीं रहा। तो इसके लिए आप क्या, वो जो तमाम माँ बाप, क्योंकि आप एक माँ भी हैं, माँ बाप से आप क्या कहना चाहेंगे अपनी बच्चियों के लिए, और जो और भी महिलाएं आपको देख रही हैं, सुन रही हैं, क्योंकि उनको डर लगता है कि शुरुआत शायद किसी, अब उम्र हो गई है, अब शुरुआत नहीं हो सकती, तो क्या ऐसा आपका भी मानना है कि एक उम्र के बाद शुरुआत नहीं की जा सकती?
नहीं, मुझे लगता है कि अगर इच्छा बल है, अगर आपकी इच्छा शक्ति है तो शुरुआत कभी भी हो सकती है।
हम्म।
और इच्छा शक्ति होना चाहिए और शरीर स्वस्थ होना चाहिए।
हम्म।
अगर शरीर स्वस्थ है तो हम काम करने के लिए तत्पर हैं और कभी भी कहीं से किसी मोड़ पे शुरू किया जा सकता है।
हम्म। तमाम जो पेरेंट्स आपको देख रहे हैं और महिलाएं आपको देख रही हैं, उनसे आप क्या कहना चाहती हैं आज अंतर्राष्ट्रीय?
अभी भी आ, मैं एक अपना व्यक्तिगत, जैसे मैं आपको अपना एक व्यक्तिगत ही अनुभव बता रही हूँ कि सांसद बनने के बाद से भी मैं तीन चार साल बैठी हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं घर में बैठी हूँ।
हम्म। हम्म।
किसी न किसी के माध्यम से हम सोशल काम करते हैं, कहीं भागवत के कार्यक्रम से करते हैं, कहीं महिलाओं के बीच जाके करते हैं, कीर्तन भजन में करते हैं, मतलब एक्टिविटी के कई साधन हैं।
हम्म। हम्म।
हम अपने को एक्टिव रखने के लिए बहुत सारी चीजें कर सकते हैं।
हम्म। वर्तमान में महिलाओं के लिए आपका क्या संदेश है?
जरूरी नहीं है कि वो राजनीति ही मार्ग हो उसका।
जी कुसुम जी, अभी जो महिलाएं आपको देख रही हैं, हम्म जी
महिलाओं के लिए मेरा यही संदेश है कि आ, मेरा ये संदेश है कि महिलाएं तत्पर, आ, मुझे लगता है एक महिला अगर माँ का रूप दे सकती है, बहन का रूप दे सकती है, पत्नी का रूप दे सकती है, तो वो समाज में आगे भी बहुत अच्छा काम कर सकती है। महिलाएं आगे आएं और अब आ, ये आगे आने की ज़रूरत कहने की नहीं है, हर क्षेत्र में महिलाएं आगे हैं।
हम्म। हम्म।
इंजीनियर, डॉक्टर, पायलट, राजनीति में, प्रोफेसर में और राष्ट्रपति से लेकर के, मतलब ऐसा कोई क्षेत्र ऐसा नहीं है जहां पे महिलाएं आगे बढ़ के अब काम नहीं कर रही हैं। तो मेरा ये कहना कि अब आगे आएं ऐसा नहीं है। आज इस महिला दिवस पर ये कहना है कि खूब सशक्त हों और आगे बढ़ें और देश में अपना करें।
जी, आपको, आप बीइंग अ महिला, आपको क्या लगता है कि समाज के अंदर अभी क्या और सुधार आने चाहिए जो महिलाओं के सशक्तिकरण को और भी ज्यादा प्रबल कर दें?
देखिए, महिलाओं को सुरक्षा चाहिए।
हम्म।
महिला किसी भी उस फील्ड में पीछे नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरत है इस समय महिला की सुरक्षा की, जो कि हमारी सरकार दे रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
योगी जी तत्पर हैं और सुरक्षा दे रहे हैं और आगे बढ़ के महिलाएं काम कर रही हैं और सुरक्षा मिले और परिवार का सहयोग मिले तो महिला बहुत अच्छा काम आगे कर सकती है।
हम्म। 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 बहुत बहुत शुक्रिया कुसुम जी, आप हमारे साथ जुड़ी और आपने अनु, अपने जो अनुभव हैं वो हमारे साथ साझा किए। तो जनता टीवी पर आप देख रहे थे नारी तुम आधार हो, और एक बार फिर से जनता टीवी परिवार की तरफ से तमाम लोगों को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की अनंत शुभेच्छा है। सृजन की शक्ति को शत शत नमन है। वक्त यहाँ पर छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के उस पार खबरों का सफर लगातार जारी, बने रहिए जनता टीवी के साथ। अपना और अपनों का बहुत ज्यादा ख्याल रखिए। नमस्कार।